आज मैं chicken बनाने का एकदम नया अलग डिफरेंट तरीका बताऊंगी। फ्रेंड्स, इस तरीके से chicken आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। बहुत ही डिलीशियस ये बनकर तैयार होता है, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। वीडियो फुल वॉच करिएगा, ये रेसिपी आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगी।
तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलकर बनाते हैं इस सुपर डुपर डिलीशियस मजेदार सी रेसिपी को।
तो बिल्कुल अलग डिफरेंट तरीके से सुपर टेस्टी chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए साढ़े सात सौ ग्राम chicken लिया है। chicken को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। chicken आप अपने ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। चार मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। प्याज को मैंने छीलकर अच्छे से धो लिया है और इस तरीके से पतले पतले लंबाई में स्लाइस कर लिया है। वजन से देखेंगे तो प्याज ढाई से तीन सौ ग्राम के आसपास होगा। अब हम क्या करेंगे, प्याज को एक मिक्सर जार में ऐड कर लेंगे और इसे पीस करके इस तरीके से एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। मैं इसका टेक्सचर आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो बिल्कुल इसी तरीके से इस पेस्ट को हमें पीसना है। अब हम क्या करेंगे, इस पेस्ट को एक बाउल में निकाल लेंगे और जार को खाली कर लेंगे। इसी में हम मसाला पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज को निकाल लिया है, मतलब प्याज वाले पेस्ट को एक बाउल में निकाल लिया है और जार को खाली कर लिया है। चलिए अभी इसे साइड पे रखते हैं। अब इसी जार में ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ का रफली चॉप किया हुआ टमाटर, चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च इसमें बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लेकर आता है, लेकिन अगर आपको हरी मिर्च ना पसंद हो तो इसके जगह पर लाल सूखी मिर्च भी यूज कर सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे एक इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े, बारह से पंद्रह छीली हुई लहसुन की कलियां। अब इन सभी को भी पीस लेंगे और इस तरीके से एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। देखिए अब इसे भी प्याज वाले पेस्ट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आप चाहें तो इन सभी चीज़ों को एक ही साथ बड़े वाले मिक्सर जार में पीस करके रेडी कर सकते हैं। मैंने इसमें छोटे वाले जार का इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने इन सभी चीज़ों को दो बार में पीसा है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी प्याज वाले पेस्ट के साथ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर वाले पेस्ट को भी मिला लेंगे और इसे साइड पे रखेंगे। अब चलते हैं cooking के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने इस chicken curry को एकदम हेल्दी तरीके से बनाना बताया है, इसलिए मैंने इसमें एकदम कम तेल का यूज़ किया है, लेकिन आप चाहें तो इसमें तेल थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं अगर आपको कम लगे तो। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा और जीरा को हल्का सा चटकने देंगे। जीरा जैसे ही चटक जाएगा इसमें डाल देंगे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च वाला पेस्ट जिसको हमने पीस कर कर रखा था। बाउल में दो टेबलस्पून पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। इस पेस्ट को वेस्ट नहीं करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके दस से बारह मिनट तक भूनेंगे ताकि इन सभी चीज़ों का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहिएगा ताकि चारों तरफ से अच्छे से भुने और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो दस से बारह मिनट हो गए मुझे इसे मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सारी चीज़ों का कच्चा फ्लेवर पूरी तरह से ख़त्म हो गया है और इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो बस इसे एक बार और अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे ड्राई मसाले। वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर अब हम करेंगे मसालों की खूब अच्छे से भुनाई। तो इस तरीके से मसाले भी भुन जाते हैं और प्याज टमाटर का जो थोड़ा बहुत कच्चा फ्लेवर रहता है, हल्का फुल्का जो कसर रहता है, वो भी खूब अच्छे से कुक हो जाता है। तो इसे ढक करके चार से पाँच मिनट तक भुनेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे मसालों को भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले खूब अच्छे से भुन गए हैं और इसमें से इस टाइम बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। मसालों का टेक्सचर देखिए पूरी तरह से चेंज हो गया है है ना। तो मैंने इसमें एकदम कम तेल का यूज किया, इसलिए इसमें देखिए तेल ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा है। वहीं आप ज़्यादा तेल डालते तो इसी टाइम बहुत ही ज़्यादा तेल सेपरेट होने लगता है। तो जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि इस chicken curry को मैंने एकदम हेल्दी तरीके से बनाया है, तो इसलिए मैंने इसमें कम तेल का यूज किया है, लेकिन आप चाहें तो थोड़ा सा तेल बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पे जब मसाले भुन गए थे तो मैंने इसमें चिकेन डाल दिया है, गरम मसाला डाल दिया, half teaspoon one teaspoon chicken masala डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके चार से पाँच मिनट और भुनेंगे। मतलब चिकेन को भी हमें चार से पाँच मिनट तक मसालों के साथ भुनना है। ऐसा करने से मिर्च मसालों का जो फ्लेवर है चिकेन के अंदर खूब अच्छे से चला जाता है। और जब इन भुने हुए मसालों के साथ इस तरीके से जब चिकेन भूनता है ना तो बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। मतलब एक सौंधा सौंधा सा फ्लेवर इसके अंदर चला जाता है, जिससे कि चिकेन का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इसे भूनते समय बीच बीच में चलाते रहिएगा ताकि ये चारों तरफ अच्छे से भुने और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे चिकेन को भूनते हुए मीडियम फ्लेम पर ढक करके और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चिकेन हमारा खूब अच्छे से भुन गया है। ये देखिए, हर एक चिकेन के पीसेस पर हल्का सा गोल्डन लेयर भी आ गया है। तो बस इसे एक बार और अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए एक कप पानी। तो इसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें क्योंकि इस chicken curry को हमें ज़्यादा ग्रेवी वाली चिकेन नहीं बनाना है। बस ग्रेवी हमें उतना रखना है कि चिकेन के ऊपर ग्रेवी लिपटी हुई हो। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो 15 से 20 मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए friends, wow, look at this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली chicken curry एकदम हेल्दी तरीके से बन के रेडी है, बिल्कुल नए तरीके से नए टेस्ट में। और आप देख सकते हैं चिकेन देखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, है ना। तो सोचिए खाने में ये कितना ज़्यादा डिलीशियस लगेगा। ग्रेवी देखिए एकदम परफेक्ट और स्मूथ बनी है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर कर इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए, ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी super duper delicious chicken curry बिना झंझट वाले सबसे आसान और हेल्दी तरीके से। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट सुपर से भी ऊपर डिलीशियस लगता है। तो फ्रेंड्स, सिर्फ एक बार मेरे कहने पर इस नए तरीके से और एकदम हेल्दी तरीके से chicken बनाकर देखिएगा, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी और हर बार आप chicken ऐसे ही बनाएंगे और जिनको भी इस तरीके से chicken बनाकर खिला देंगे हर कोई आपका तारीफ़ करते नहीं थकेगा। और गारंटी से कहती हूँ, उंगलियों के साथ पूरी प्लेट भी चाट जाएंगे, मतलब जिनको इस तरीके से आप chicken बनाकर खिलाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.